दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel the DM of villege पर। आज का वीडियो बहुत ही कमाल का है। इस वीडियो में हम बताएंगे आपको CBSE board ने कर दिया है बहुत बड़ा बदलाव। CBSE board ने कौन सा बदलाव किया है, कैसा बदलाव किया है, हम आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी देंगे। अगर आपके घर में कोई स्टूडेंट है CBSE board का तो आप के लिए ये वीडियो पूरा देखना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, वीडियो को स्किप बिल्कुल ना करें। इससे पहले आपको वीडियो में पूरी जानकारी दी जाए, आपसे गुजारिश है आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें, बेल का आइकन जरूर दबा दें ताकि आप देख सकें हमारी वीडियो सबसे पहले। दोस्तों, अपने यार दोस्तों में इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना फेसबुक पे और व्हाट्सएप पे, ताकि ये जानकारी आपके यार दोस्तों तक पहुंच जाए। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ज़रूरी है, अपने यार दोस्तों में शेयर करना भी बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं और चलते हैं। जैसा कि दोस्तों आपके सामने इस तरीका का इंटरफेस आ चुका है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है बदलाव, यहाँ पे लिखा है बदलाव, तो कौन सा बदलाव हुआ है, CBSE board ने कौन सा किया है बदलाव, हम आपको इस वीडियो में जरूर बताएंगे। पूरा दसवीं का मैथ होगा आसान, सीबीएसई 2020 से दो स्तरों में कराएगा गणित की परीक्षाएं। जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा दो, दो भागों में करी जाए होगी मैथमेटिक्स की परीक्षा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, वीडियो को पूरा जरूर देखें। जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा दो स्तर मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड और मैथमेटिक्स बेसिक की होंगी परीक्षाएं, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई रहा दिखा दिख गया होगा। और आगे बढ़ते हैं, स्टैंडर्ड मैथ मौजूदा पाठ्यक्रम पर आधारित, जबकि बेसिक मैथ आसान होगा। और आगे बढ़ते हैं, परीक्षा फॉर्म भरते वक्त छात्रों को अपनी क्षमताओं के अनुसार दोनों में से एक विकल्प चुनना चुनने का मौका दिया जाएगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई देता होगा नई दिल्ली केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड CBSE board दसवीं के छात्रों में गणित की परीक्षा का तनाव कम करने के लिए अहम बदलाव करने जा रहा है। सीबीएसई 2020 से दसवीं की गणित की परीक्षाएं में दो स्तरों दो, दो स्तरों पर कराएगा एग्जाम। सीबीएसई के सर्कुलर के मुताबिक ये दो स्तर मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड और मैथमेटिक्स बेसिक होंगे। स्टैंडर्ड का पाठ्यक्रम मौजूदा स्तर का ही होगा, जबकि बेसिक को आसान बनाया जाएगा। जैसा कि आपको यहाँ पे और दिखाई देता होगा, वीडियो को जरूर पूरा देखें, इसके बिल्कुल ना करें। सीबीएसई के मुताबिक ये सभी को पता है कि सबसे कठिन विषय गणित की परीक्षा के पहले या उसके दौरान छात्रों को सबसे अधिक तनाव दिलाता है। इसी को ध्यान में रखते हुए CBSE board ने दो स्तरों पर परीक्षा कराने का फैसला किया है। मार्च 2020 से यह नियम लागू हो जाएगा। जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, मार्च 2020 से यह नियम लागू हो जाएगा। अच्छा, क्या होगा क्लासेज, जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, बोर्ड के मुताबिक दोनों स्तरों के पाठ्यक्रम क्लासरूम आंतरिक परीक्षाएं एक जैसी होंगी। इससे छात्रों को पूरे सब पूरे वर्ष सभी टॉपिक पढ़ने का मौका मिल सकेगा। इसके बाद वे अपनी क्षमताओं के आधार पर फैसला ले सकेंगे कि उन्हें कौन सी परीक्षाओं में शामिल होना है। हालांकि ये स्तर नौवीं की परीक्षा में लागू नहीं होगा, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, वीडियो को आप पूरा जरूर देखें। परीक्षा फॉर्म भरते वक्त करना होगा स्तर का चुनाव, ठीक है। परीक्षा फॉर्म भरते वक्त ही स्तर का चुनाव कर लेना है कि कौन सा मैथ आपको लेना है। स्टैंडर्ड लेवल उन छात्रों को ध्यान में रखते हुए रखकर बनाया गया है जो कि आगे की पढ़ाई गणित विषय के साथ करना चाहते हैं। वहीं बेसिक स्तर के लिए बेस, बेसिक स्तर उनके लिए होगा जो गणित में उच्च शिक्षा हासिल नहीं करना चाहते।
छात्र परीक्षा फॉर्म भरते वक्त स्टैंडर्ड या बेसिक मैथ्स में एक का विकल्प चुन सकते हैं। अगर छात्र गणित में फेल हो जाता है तो कंपार्टमेंट परीक्षा में परीक्षा का स्तर बदल सकता है। ये अगर छात्र ने मैथमेटिक्स बेसिक को चुना है तो वह एग्जाम पास कर लेता है और वो अपना स्तर सुधारने के लिए कंपार्टमेंट एग्जाम में मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड की दोबारा परीक्षा दोबारा दे सकता है। और आगे बढ़ते हैं, वीडियो को जरूर पूरा देखें, ठीक है। ये जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को शेयर करें फेसबुक पे और व्हाट्सएप पे। ये छोटी सी जानकारी थी, छोटी सी वीडियो थी, स्टूडेंट के लिए थी। अगर आपके घर में कोई स्टूडेंट है, आपके रिश्तेदार में स्टूडेंट है, CBSE board का है, तो ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने यार दोस्तों में, ताकि उन तक ये वीडियो पहुँच जाए। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और एक आपको कमेंट करना है कि आप CBSE board के स्टूडेंट हैं या नहीं। तो आपने हमें दोस्तों कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।